Namaskar dosto, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो स्वागत है आपका आज के इस न्यू video में। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों XAMPP Server के बारे में। XAMPP Server एक वर्चुअल सर्वर होता है दोस्तों, जो कि हमारे सिस्टम में इंस्टॉल होने के बाद हम उसके अंदर वर्डप्रेस और बहुत सारे PHP के जो सॉफ्टवेयर्स है उसको रन कर सकते हैं। देख सकते हो आप Apache server को यूज कर सकते हैं, मारिया डीबी और PHP और पर्ल, इन तीनों को यूज़ करने के लिए हमें XAMPP Server की ज़रूरत पड़ती है दोस्तों। तो इसको कैसे मैक में इंस्टॉल करना है उस बारे में इस ये video है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको गूगल में इस तरीके से XAMPP सर्च कर लेना है आपको, और ये पहला जो लिंक खोलेगा इस तरीके से आपके पास आ जाएगा। तो अगर आप मैक यूज़र हो तो, क्योंकि मैं मैक में सिखाने वाला हूँ, इसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है क्योंकि ये आ, जो एप्पल का developer है उसको ये ये जो है ट्रस्ट नहीं करता, तो ये एरर देता है, तो इस वजह से मैं ये video बना रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मैक वाला जो पार्ट है उसके ऊपर इस तरीके से क्लिक करना है, और आप देख सकते हो ये अपने आप ही यहाँ पे डाउनलोड स्टार्ट कर देगा, ये न्यू टैब में खोल देगा, बट ये पहले वाले टैब में आपका देख सकते हो your download will be begin shortly, ये देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले तो इसको डाउनलोड करना है। अगर ये डाउनलोड यहाँ से ऐसे नहीं होता है तो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, आप डायरेक्टली यहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो इस वाले लिंक को आपको फॉलो करना है, यहाँ पे क्लिक करके अगर ऑटोमेटिकली डाउनलोड नहीं होता है तो यहाँ से आप अब इसको डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, ये देख सकते हो लेटेस्ट वर्जन मैक के लिए यहाँ पे ये रहा, यहाँ पे क्लिक करके भी आप डाउनलोड कर सकते हो अगर ऑटोमेटिकली नहीं होता है तो, क्यों क्योंकि हमारा ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो चुका है, देख सकते हो ये। तो हम जाएंगे अपने इसके अंदर और शो इन फाइंडर पे क्लिक करेंगे, ये देख सकते हो इसके ऊपर डाउनलोड हो चुका है। तो इसके ऊपर जब हम डबल क्लिक करते हैं दोस्तों तो आप देख सकते हो ये इस तरीके से ओपन हो रहा है, और जब हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो ये देख सकते हो इस तरीके से ये मैसेज आता है हमारे पास कि जो Mac O S can't verified this app is a free from malware. दोस्तों ये आपको इंस्टॉल करने नहीं देता है, यहाँ पे बस आ, कुछ भी ट्रस्ट व्रस्ट करने का कुछ भी मैसेज नहीं आ रहा, आप देख सकते हो सिर्फ इजेक्ट का आ रहा है। तो मेन इसी प्रॉब्लम को हम कैसे टैकल करें और इसको कैसे अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है, मैं इस बारे में आपको आगे बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको तो इसको क्लोज़ कर देना है, कोई बात नहीं, और आपको अपने सेटिंग में आना है। ठीक है दोस्तों, सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे आपको आना है सिक्योरिटी में। प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में जब आप आओगे थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है दोस्तों, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये स्क्रॉल करना, हाँ यहाँ पे आपको सिक्योरिटी के अंदर मिल जाएगा। देखो आ, जो ये अलाउ एप्लीकेशन डाउनलोड्स फ्रॉम, तो यहाँ पे हमने हालांकि app store and identified identified developers को अलाउ कर रखा है, बट फिर भी यहाँ पे एरर आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये लिखा हुआ है कि block from use because it is not from an identified developer. So जो इसका developer है XAMPP का दोस्तों, वो एप्पल इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है, तो इस वजह से हमें ये प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पे आपको सिंपली ओपन एनी वे पे क्लिक करना है, और ये देख सकते हो आपसे ये पासवर्ड मांग रहा है या टच आईडी या फेस आईडी जो भी आपका है उसको दे देना है। और उसके बाद ये देख सकते हो यहाँ पे ये आ, वापस से पूछ रहा है आपसे कि ये जो Mac O S can not verify this developer, are you sure want to open it, तो आपको यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर देना है। अब ये आपसे पासवर्ड पूछ रहा है, ये जो सिस्टम का पासवर्ड है आपका एडमिन पासवर्ड, वो आपको डाल देना है और ओके पे क्लिक कर देना है। आप ये देख सकते हो अब ये ओपन हो जाएगा दोस्तों। आपको पैनिक नहीं करना, आपको वेट करना है। ये देख सकते हो welcome to XAMPP, और जो ये इसका सेटअप है वो स्टार्ट हो चुका है। तो आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये, ये डिफ़ॉल्ट इस पे सिलेक्टेड रहने देना है और आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से आपको एक बार और नेक्स्ट पे क्लिक करना है और रेडी टू इंस्टॉल, फिर से एक बार नेक्स्ट पे क्लिक करना है और अब ये इंस्टॉल होने लग गया दोस्तों। तो आपको वेट करना है, इसको इंस्टॉल होने देना है। सो दोस्तों ये थोड़ा सा टाइम लेता है तो आपको वेट करना है, आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं करना। ये दो से चार मिनट का टाइम लेगा depending on your system speed. अगर आपके सिस्टम का स्पीड तेज़ है, फास्ट प्रोसेसर है तो जल्दी भी हो सकता है। तो आपको वेट करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको वेट करना है। सो, दोस्तों आपके पास इस तरीके से पॉपअप आएगा, do you want to do you want the application H T T P P D to accept incoming network connection. तो आपको इसको अलाउ पे क्लिक कर देना है दोस्तों। उसके बाद आप देख सकते हो ये हमारा सक्सेसफुली जो है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो लॉन्च पे हम क्लिक करते हैं इसको, अब ये लॉन्च हो रहा है दोस्तों। देख सकते हो हमारा जो XAMPP Server है वो रनिंग में मोड में आ चुका है और जो हमारा एप्लीकेशन का इंटरफेस है वो भी आ चुका है। तो हम मैनेज सर्वर पे क्लिक करेंगे, अभी आप देख सकते हो Apache server रनिंग है और MySQL अभी रनिंग नहीं है। तो इसको भी अगर हम यहाँ पे अगर आप PHPMyAdmin पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हो आप अभी ये एरर दे रहा है क्योंकि हमारा जो ये सर्वर है वो रनिंग नहीं है। तो इसको स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हो ये स्टार्ट हो चुका है। अगर हम रिट्राई टू कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हो ये हमारा माई PHP admin भी चल गया है, PHPMyAdmin भी चल गया है। तो अगर इसकी फोल्डर की बात करूँ तो आपको फोल्डर ओपन करने के लिए गो टू एप्लीकेशन फोल्डर पे आपको करना है यहाँ पे क्लिक। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे आप देख सकते हो ये जो आ, हमारा जो XAMPP file है वो यहाँ पे सारा एच टी डॉक्स में होता है, वो इसी तरीके से आप यहाँ से ओपन कर सकते हो। तो दोस्तों मेन प्रॉब्लम यही थी इंस्टॉलेशन का कि जो एप्पल का developer है वो इसके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रहा था। तो इसी तरीके से आपको सेटिंग में आके अलाउ कर देना है यहाँ पे सिक्योरिटी के अंदर से आके। और ये दोस्तों सिर्फ XAMPP के लिए नहीं, कोई भी एप्लीकेशंस में आपको अगर वो सेम एरर आता है तो आप इसी तरीके से जो है यहाँ पे अलाउ कर सकते हो, बशर्ते वो आप देख लेना कि एप्लीकेशंस सेफ हो आपके सिस्टम के लिए। तो इस तरीके से मैंने आपको समझा दिया कि किस तरीके से आपको जो है मैक के अंदर जो है XAMPP Server कैसे इंस्टॉल करना है और सर्वर स्टार्ट करने के लिए भी मैंने आपको बता ही दिया। यहाँ से आपको स्टार्ट एंड स्टॉप करना है। अगर आपको सिंपली अगर इसको स्टॉप करना है तो स्टॉप ऑल पे क्लिक कर सकते हो, इंडिविजुअल करना है तो इसको सिलेक्ट करके करना है, और अगर सबको करना है तो स्टॉप ऑल पे इस तरीके से आपको क्लिक करोगे तो सारा स्टॉप हो जाएगा। स्टार्ट ऑल पे करोगे तो स्टार्ट हो जाएगा सारा। रीस्टार्ट का भी यहाँ पे ऑप्शन है। बाकी कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए भी यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों। अगर आ, कॉन्फ़िगर करना है कुछ भी, आप देख सकते हो ओपन कॉन्फ़िग फाइल करनी है तो इस तरीके से आपको ओपन हो जाएगा ये। यहाँ पे आपको आ, कुछ कॉन्फ़िग फाइल के अंदर सेटिंग में अगर चेंज करना हो, कुछ चीज़ें होती है जैसे मेमोरी का साइज़ वगैरह बढ़ाना हो घटाना हो, तो यहाँ से आप इसको आ, ओपन कर सकते हो। लॉग फाइल भी यहाँ से चेक कर सकते हो। पोर्ट नंबर भी यहाँ पे गिवन है, पोर्ट नंबर ये रहा, लोकल होस्ट का जो आपका पोर्ट होता है वो ये गिवन है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। सो इस video में इतना ही दोस्तों, हमने सीख लिया कि किस तरीके से XAMPP Server को install करना है।
So thanks for watching this video. Video में बने रहने के लिए धन्यवाद। Video अगर पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। और कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, और कोई प्रॉब्लम हो तो मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए नमस्कार, मिलेंगे फिर किसी और video में।